कोरोना महामारी ने पूरी दुनिया में कोहराम मचाया है हिमाचल प्रदेश में भाजपा महिला मोर्चा इस जंग से जीतने के लिए अपनी एहम भूमी का निभा रही है प्रदेश की महिलाओं ने आज समूचे प्रदेश में जिला प्रशासन को मास्क वितरित किये हैं। जिला प्रशासन उन मास्क को जरुवतमन लोगों तक पहुंचायेगा ताकि इस जंग से जीता जा सके। सोलन महिला मोर्चा ने भी उपायोगत केसी चमन को 2000 मास्क के साथ ही सेनेटाइजर भी प्रदान किये जिसे जरुतमन्द लोगों तक पहुंचाया जाएगा सोलन में भाजपा प्रदेश महिला अध्यक्षे रश्मिधर सूद के अध्यक्षता में भाजपा महिला मोर्चा की महिलाओने उपायोगत सोलन को करीब 2000 मास्क वा 200 से अधिक सेनेटाइजर की बोतले भींट की उपायोगत सोलन के ऐसी चमन द्वारा पात्र लोगों तक ये बचाव समगरी पहुंचाय जाएगी ताकि गरीब से गरीब इंसान अपनी शरीर की सुरक्षा का पूरा खयाल रख पाए प्रदेश भाजपा अभी तक लगभग 19 लाख मास्क बना चुकी है जो जरूरत मंदों को बांटे जा रहे हैं प्रदेश महीला मोर्चा की प्रदेशा अध्यक्षरशमी धर सूद ने बताया कि भाजपा महीला मोर्चा द्वारा पूरे देश में मास्क वित्रित किये गए हैं उन्हें कहा कि सोलन जिला में 2000 मास्क वा सेनिटाइजर उपायुक्त सोलन के माध्यम से गरीब लोगों तक पहुंचाये जाएंगे वेस्कवर दुबारा से बनाने का और वो मुझे उमीद है कि वो अब हमारे तैयारी उस पे हो जाएगी और वो शुरू हो जाएंगे और 20 तारिक तक 20 मही तक उस टार्गेट को हमें पूरा करना है मैं सभी लोगों से जो हमारी आवाज सुन रहे होंगे उनसे अन्रोद करते हूँ कि दोगज दूरी हमें बहुत ही उसका एहतियात रखना है बहुत आवशक है सैनिटाइजेशन का इस्तमाल करें क्योंकि जैसे जैसे लॉकडाउन खुलेगा वैसे वैसे इस समस्या से हमको जूचना पड़ेगा और फेस कवर लगा के ही आपको 2020 का साल जो है वो गुजारना होगा अपने लिए घर में खुद बनाएं दूसरों को दें यही उमीद के साथ भारती जन्ता पाटी महिला मोर्चा आपका दर्शा उपायुक्त सोलन केसी चमन ने बताया कि भाजपा महि जाने दिये लगए 2000 के करीब उनको हम जो जरूरतमन लोग है जो गरीब है जो साइट में कामकारिय करते हैं कंस्रक्शन वर्क साइट में है उसको हम अपने ग्रामिन जो मेकनेशन में के दोर यह डिस्टिबुशन ने उनको निया जाएगा Bureau Report City Channel Solan